तो हेलो गाइस, इस वाले वीडियो में हम btth के episode 87 को Explain करने वाला हूँ। और अगर आपने पिछले वाले एपिसोड नहीं देखे हो तो जाकर के जरूर से देख लेना है, मैं लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो चलिए बिना कोई बकवास किए बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। और जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि Xiao yan sky bird nine flying wings को रिफाइन करके रूम से बाहर आ चुका था, जहाँ उसे बाहर में लिटिल फेरी डॉक्टर मिलती है। और जब लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan को देखती है तो वो खुश होते हुए Xiao yan से कहती है कि Xiao yan तुम फाइनली बाहर आ ही गए। और अब Xiao yan लिटिल फेरी डॉक्टर को इतना खुश देखकर कहता है कि क्या तुम्हें इनर अकेडमी पसंद आई है, जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर एक स्माइल के साथ कहती है कि हाँ, मुझे इनर अकेडमी और इसके एटमोस्फेयर बहुत ही ज्यादा पसंद आया। और वही Xiao yan लिटिल फेरी डॉक्टर के लाइफ के बारे में थोड़ा बहुत जानता था कि पहले वो इतनी ज्यादा जालिम नहीं थी, बल्कि वो तो पहले बहुत ही ज्यादा भोली वाली लड़की थी, लेकिन इसके वो फूड पॉइजनस बॉडी के वजह से इसका कैरेक्टर पूरी तरीके से चेंज हो गया। और अभी के लिए Xiao yan इस बात पर खुश था कि लिटिल फेरी डॉक्टर को ये जेनन अकेडमी का एटमोस्फेयर बहुत ही ज्यादा पसंद आया है। अब Xiao yan लिटिल फेरी डॉक्टर से पूछता है कि अभी के लिए तुम मुझे ये बताओ, तुम्हारी वो फुल पॉइजनस बॉडी कैसी है, क्या तुम्हारा अभी भी इस पर अच्छे से कंट्रोल है कि नहीं। जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर कहती है कि अभी के लिए मैं ठीक हूँ, लेकिन मैंने इसको बड़ी मुश्किल से कंट्रोल करके रखा हुआ है और जहाँ तक मुझे लगता है कि अब मेरे पास एक साल का ही टाइम बचा हुआ है, जिसके बाद मैं अपनी वे फुल पॉइजनस बॉडी को अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाऊंगी और ये तब के टाइम अरप्ट हो ही जाएगी। अब लिटिल फेरी डॉक्टर की ये बात को सुनकर Xiao yan की फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल चेंज हो जाते हैं और वो लिटिल फेरी डॉक्टर से कहता है कि लिटिल फेरी डॉक्टर तुम परेशान ना हो, तुम्हें तो पता ही है कि बुद्धिस्ट बॉडी ट्रांसमिशन सलाइवा अभी के लिए मेरे हाथों में है और अब हमें सिर्फ एक इंग्रेडिएंट चाहिए जो कि है मॉन्स्टर कोर, जिसके बाद मैं तुम्हारी वे फुल पॉइजनस बॉडी को कंट्रोल करने में तुम्हारी हेल्प कर पाऊंगा। और जब तुम अपनी वे फुल पॉइजनस बॉडी को कंट्रोल करना एक बार सीख लिया तो तुम कभी भी अपने चाहने वाले को और अपने साथ खड़े लोगों को कभी भी ना चाहते हुए भी नुकसान नहीं पहुंचा पाओगे और ना ही कोई तुम्हें अपना छूने से मरेगा। जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan से कहती है कि हाँ, मुझे तुम पर पूरा यकीन है, लेकिन इसके साथ ही वो फिर से Xiao yan से कहती है कि अभी के लिए तुम्हें फर्स्ट लॉर्ड सुकैन ने बुलाया है। उन्होंने कहा था कि जैसे ही तुम अपनी रिट्रीट से बाहर आओ तो तुम उनसे जाकर मीटिंग रूम में मिलना, वो तुमसे बर्निंग स्काई प्यूरिफाइंग टावर के बारे में कुछ बात करना चाहते हैं। जो सुनकर Xiao yan एक स्माइल के साथ लिटिल फेरी डॉक्टर से कहता है कि तो चलो हम दोनों ही चलते हैं। और अब हम देखते हैं फर्स्ट लॉर्ड सुकैन को जो कि मीटिंग रूम में बहुत सारे एल्डर के साथ बैठे हुए थे, जहां पर अब Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर भी आ जाती है, जिन्हें देखकर सभी के एल्डर्स खड़े हो गए थे। और वो Xiao yan को एक रिस्पेक्ट के साथ Xiao yan को ग्रीट करके Xiao yan से कहता है कि मिस्टर Xiao yan, हम आपका काफी दिनों से यहाँ पर वेट कर रहे थे। जिस पर Xiao yan उन सभी से सॉरी कहकर कहता है कि मैं किसी काम में फंस गया था, इसलिए मैं आप सबसे माफी मांगता हूँ इसके लिए। और फर्स्ट लॉर्ड सुकैन, आप मुझे बताइए कि मैं कब ब्लेजिंग स्काई प्यूरिफाइंग टावर की फॉलन हार्ट फ्लेम को दोबारा से रिफिल कर दूं। बस आपको एक बार कहने की देर है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा उन कंटेनर को फिर से भरने की। जिसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन कहता है कि इसमें कोई भी ज्यादा जल्दी नहीं है और वैसे भी जो फॉलन हार्ट फ्लेम तुम उस ब्लेजिंग स्काई प्यूरिफाइंग टावर के कंटेनर्स में भरोगे वो सिर्फ दो से तीन साल ही चल पाएगी और वैसे भी अब तुम सेंट्रल प्लेन में जाने वाले हो और किसे पता कि तुम उन सेंट्रल प्लेन में कितने वक्त गुजारोगे और कब तुम वापस आओगे। लेकिन अब मैं नहीं चाहता कि तुम इन कंटेनर्स को भरो, बल्कि हमें अभी के लिए तुमसे इससे भी ज्यादा लंबे समय की गारंटी चाहिए। अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की यह बात को सुनकर Xiao yan हाँ में सर हिला देते हैं, क्योंकि वो भी समझता था कि अगर वो सेंट्रल प्लेन चला गया तो दो या तीन सालों के अंदर अंदर वो जेनन अकेडमी वापस नहीं लौट पाएगा।
और जब ब्लेजिंग स्काई प्यूरिफाइंग टावर की फॉलन हार्ट फ्लेम खत्म हो जाएगी तो उसे आकर कौन मरेगा। अब इसके साथ ही Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से कहता है कि फर्स्ट लॉर्ड आपके पास कौन से दूसरा मेथड है उस ब्लेजिंग स्काई प्यूरिफाइंग टावर की फॉलन हार्ट फ्लेम को वापस से जलाने का, जिस पर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan से कहता है कि मेरे पास एक मेथड है, लेकिन वो मेथड तुम्हारे ऊपर कोई बाधा न बन जाए। अब इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन एक स्माइल के साथ अपनी स्टोरेज में से एक क्रिस्टल कलर का ग्लास निकालता है जो कि किसी पिंजरे की तरह लग रहा था और वो पूरी तरीके से शीशे से बना हुआ था। और इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan के सामने और आकर Xiao yan से कहते हैं कि ये चीज हमारे हॉल गार्डियंस ने बनाई है और हम इन्हें फ्लेम गैदरिंग पोर्ट कहते हैं, और अगर तुम Xiao yan अपनी जेन्युइन फॉलन हार्ट फ्लेम के एसेंस में से थोड़ा सा एसेंस इस फ्लेम गैदरिंग पोर्ट में डाल दो तो फिर इसके बाद हमारे एल्डर्स इसमें अपनी दाकी को इंसर्ट करके इस फॉलन हार्ट फ्लेम को दोबारा से प्यूरिफाइंग टावर में डाल देंगे और फिर तब के वक्त ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए नॉर्मल ट्रेनिंग में आ सकेगी, लेकिन इसका इफेक्ट तुम्हारे फॉलन हार्ट फ्लेम के जितना नहीं होगा, लेकिन फिर भी ये किसी की भी ट्रेनिंग के स्पीड को काफी हद तक बढ़ा ही देंगे। और अगर जब तुम अपनी फॉलन हार्ट फ्लेम का थोड़ा सा एसेंस इस फ्लेम गैदरिंग पोर्ट में डालोगे तो इससे तुम्हें भी काफी ज्यादा नुकसान होगा, जिसकी वजह से हो सकता है कि तुम्हें बहुत ही ज्यादा टाइम तक अपनी रिट्रीट में जाना पड़े। जिसके साथ ही Xiao yan उस क्रिस्टल आइटम को देखकर काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हो गया था और वो फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की सारी बातें सुनकर और उस फ्लेम गैदरिंग पोर्ट को देखकर कहता है कि ये मुझे कहीं से भी पोर्ट नहीं लग रहा। और फिर Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की तरफ देखता है और उनसे कहता है कि first lord fallen heart flame original ही इनर एकेडमी के है और ये बस तुक्के से ही मेरे हाथ में लग गई थी, और अभी के लिए जो आपने मुझे कहा उस पर मैं हंड्रेड परसेंट एग्री हूँ, और जैसा कि फर्स्ट लॉर्ड सुकैन आपने मुझे कहा मैं वैसा ही करूंगा। अब इसके साथ ही Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन को खड़े होकर गिर कर देते हैं। अब Xiao yan की ये बात सुनकर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन भी Xiao yan से कहते हैं कि Xiao yan वो फॉलन हार्ट फ्लेम वो एक नेचुरल चीज थी और तुम्हारी इन्फिनिटी भी फायर एफिनिटी है और तुमने उस फॉलन हार्ट फ्लेम को अपनी एबिलिटी से हासिल किया और अपनी इन्फिनिटी को और अपनी एबिलिटी को भी तुमने प्रूव कर दिया और तुम्हें जरा सा भी गिल्टी फील करने की जरूरत नहीं है। और वैसे भी बात करूँ तो अगर तुम तब के वक्त फॉलन हार्ट फ्लेम को पकड़ने में हमारी मदद ना करते हैं तो अब तक हमारे इनर एकेडमी बहुत बड़े डिजास्टर से गुजर चुकी होती है। और फिर इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan को फ्लेम गैदरिंग पोर्ट पकड़ाकर Xiao yan से कहते हैं कि अभी के लिए तुम्हें जरा भी जल्दी नहीं करनी चाहिए, तुम्हें अपनी फॉलन हार्ट फ्लेम की एसेंस को इस पोर्ट में डालने की। अगर तुम्हारे पास जब भी टाइम हो और अगर तुम्हारा मन करे तो तुम अपनी फॉलन हार्ट फ्लेम का थोड़ा सा एसेंस इस फ्लेम गैदरिंग पोर्ट में डाल देना। और अब Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की ये सारी बातें सुनकर एक स्माइल के साथ उस फ्लेम गैदरिंग पोर्ट को लेकर अपनी स्टोरेज रिंग में रख लेता है। अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन लिटिल फेरी डॉक्टर से बड़े अच्छे से बात करते हुए उनसे कहता है कि तुम इतने सारे टाइम के दौरान हमारी इनर एकेडमी में घूमती फिरती रही, वो तुम मुझे बता सकती हो कि अगर तुम्हें किसी भी चीज की जरा सा भी जरूरत हुई तो। जो सुनकर लिटिल फेरी डॉक्टर एक स्माइल के साथ बड़े अच्छे से फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से बात करते हुए कहती है कि नहीं फर्स्ट लॉर्ड, मुझे अभी के लिए किसी भी चीज की जरूरत नहीं। और अभी के लिए फर्स्ट लॉर्ड सुकैन ये बात अच्छे से जानता था कि लिटिल फेरी डॉक्टर की कैरेक्टर इतना भी ज्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन वो सिर्फ Xiao yan के वजह से ही मुझसे इतने अच्छे से बात कर रही है। और तो और अभी के लिए first lord Suken little fairy doctor से दोस्ती भी करना चाहते थे, क्योंकि वो जानते थे कि लिटिल फेरी डॉक्टर इतनी सी छोटी सी एज में दो लेवल के एंसेस्टर बन चुकी है और आने वाले टाइम में पता नहीं वो कौन से लेवल पर चली जाएगी। और जेनन एकेडमी के लिए ये तो और भी ज्यादा अच्छा होगा कि जेनन एकेडमी के पास ऐसा दोस्त हो जो कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनने वाले हैं। और इधर Xiao yan हॉल में मौजूद दूसरे एल्डर से भी बड़ी अच्छी गप्पे सप्पे मारता रहता है और वही कुछ एल्डर्स तो Xiao yan को टायर लेवल सिक्स का एल्केमिस्ट होने की वजह से बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट दे रहे थे, जिनको की Xiao yan उन्हें बड़ी मुश्किल से रोक रहा था।
और अभी के लिए ये खुशी का माहौल चल ही रहा था, लेकिन तभी वहाँ पर Xiao yan का बड़ा भाई साउली अपनी मुंह लटकाए वहाँ पर आ जाता है, जो देखकर फर्स्ट लॉर्ड सु कैन और Xiao yan अपने ब्रदर को इस तरीके से मुंह लटकाए हुए देखकर उसे पूछता है कि क्या हुआ, जिस पर साउली फर्स्ट लॉर्ड सु कैन और Xiao yan के पास आकर उन दोनों से कहता है कि मुझे अभी अभी इन्फॉर्मेशन मिली है कि डीमन फ्लेम वैली में बहुत ही ज्यादा हलचल होना स्टार्ट हो गया है और मुझे यह भी पता चला है कि उस कमीने हैंडफैंग ने डीमन फ्लेम वैली के chief world ground demon ghost को बाहर आने पर मजबूर कर दिया है और वो सभी के लोग अपनी फोर्स के साथ जैनन एकेडमी की तरफ आ रहे हैं। और अब साउली की ये बात को सुनकर हॉल में बैठे सभी के एल्डर्स और लोगों की रंग फीके पड़ गए थे, क्योंकि उन्हें पता था कि वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट आखिर है क्या वाला। अब इसके साथ ही Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से कहता है कि मैंने उस कमीने हैंडफैंग को वाकई में ही अंडर एस्टिमेट कर दिया, मुझे उस कुत्ते हैंडफैंग को तब के वक्त ही मार देना चाहिए था। जो सुनकर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan को बताता है कि अगर वो कमीने हैंडफैंग वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट को इन सभी चीजों के बारे में ना भी बताते तो भी वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट इन सभी चीजों के बारे में कभी ना कभी सुनकर बाहर आ ही जाते हैं, क्योंकि तुमने डीमन फ्लेम वैली के तीन एल्डर्स को जो मार दिया है। अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की ये बात को सुनकर जैनन एकेडमी के एक एल्डर जल्दी से फर्स्ट लॉर्ड सुकैन के पास आकर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से कहता है कि फर्स्ट लॉर्ड अब हम क्या करेंगे, क्योंकि वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट का जो कैरेक्टर है वो बिल्कुल बहुत ही ज्यादा गुस्से वाला है और हो सकता है कि वो अपना पूरा गुस्सा ही इनर एकेडमी पर उतार दे। जिसके साथ ही दूसरा एल्डर जल्दी से कहता है कि जैसा कि डीमन फ्लेम वैली और जैनन एकेडमी में बहुत ही ज्यादा दिनों से लड़ाई चल ही रही है और जैसा कि world ground demon ghost demon flame valley का चीफ है, तो वो अभी के लिए अपनी डीमन फ्लेम वैली के तीन एल्डर्स को खो देने के बाद जैनन एकेडमी के खिलाफ कोई ना कोई कंप्लेन स्टार्ट जरूर ही कर देगा। लेकिन इसके साथ ही जल्दी से फर्स्ट लॉर्ड सुकैन एक स्माइल के साथ कहता है कि वो वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट जो कि अभी तक नहीं मरा, उसे क्या लगता है कि वो मेरे जैनन एकेडमी को अंडर एस्टिमेट कर देगा, बस इस वजह से कि हमारे हेड मास्टर अभी के लिए जैनन एकेडमी में मौजूद नहीं है। तो वो भी ये बात जान ले कि हमारे जैनन एकेडमी में हेड मास्टर हो या ना हो, अगर वो हमारे जैनन एकेडमी के खिलाफ कोई कंप्लेन स्टार्ट करेगा तो हम उसे पूरी तरह से कंपनी देंगे और उसका दिमाग उसके पिछवाड़े में सेट कर देंगे और उसकी आगे का मशीन उसी पिछवाड़े में डाल देंगे। और अब इसके साथ ही वही अब दूसरा एल्डर गुस्से में कहता है कि जब हमारे हेड मास्टर जैनन एकेडमी में होते थे तो ये वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट अपने सभी के लोगों को लेकर किसी कचरे की तरह इधर उधर रेंगता फिर रहे थे और तब के वक्त वो हमारे जैनन एकेडमी से कोई भी पंगा नहीं ले रहा था। और अब देखो तो हमारे जैनन एकेडमी में हेड मास्टर की गैर मौजूदगी की वजह से ये वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट गधे की पिछवाड़े से निकलकर अब यहाँ पर हीरो बनने की कोशिश कर रहा है। और अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन जैनन एकेडमी को अलर्ट स्टेट में डाल देते हैं और फिर वो Xiao yan और साउली से भी कहते हैं कि तुम दोनों इस जैनन एकेडमी से कुछ दिनों के लिए बाहर नहीं जाओगे, क्योंकि अभी के लिए वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट बहुत ही ज्यादा गुस्से में होगा और वो तुम दोनों को कहीं भी जाने नहीं देगा और वो अपना बदला तुमसे जरूर ही पूरा करेगा। और अब Xiao yan फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की ये बात को सुनकर अपना सर हाँ में हिला देते हैं। और वही इधर लिटिल फेरी डॉक्टर को इस बात पर घंटा भी कुछ फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि वो फुल फिटनेस बॉडी होने के कारण लिटिल फेरी डॉक्टर को किसी भी एक्सपर्ट से डर नहीं लग रहा था, चाहे वो कितना भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो। और अब इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन फिर से कहते हैं कि अभी के लिए हमें वेट करना होगा कि world ground demon ghost next action अपना क्या लेते हैं और क्या वो बुढ़ा इतना ही ज्यादा एरोगेंट हो गया है कि उसे लगता है कि वो मेरी जैनन एकेडमी को इजीली डिस्ट्रॉय कर देगा। तो ये उसकी बिल्कुल गलत फैमिली है, क्योंकि वो अभी भी इतना ज्यादा क्वालिफाई नहीं हुआ है जो कि वो मेरे जैनन एकेडमी को डिस्ट्रॉय कर पाए है। और वैसे भी इन सालों के दौरान मेरे जैनन एकेडमी के बहुत सारे स्टूडेंट उस डीमन फ्लेम वैली के हाथों मारे गए हैं। और जैसा कि डीमन फ्लेम वैली के तीन एल्डर्स ही मरे हैं तो वो कुत्ता वर्ल्ड ग्राउंड डीमन गोस्ट मेरे जैनन एकेडमी के खिलाफ कंप्लेन स्टार्ट करना चाहते हैं। क्या उसे लगता है कि मैं सुकैन उसके सामने कोई मिट्टी हो जो कि उसे वो रेंगता ही चला जाए। अब ये सुनकर हॉल में बैठे सभी के लोग और इवन के Xiao yan और साउली भी एक दूसरे की तरफ देखने लग गए थे, क्योंकि अभी के लिए Xiao yan all ground demon ghost जैसे सिक्स या सेवन स्टार इलाइट डोजन लेवल के एंसेस्टर से पहली बार लड़ने वाला था, क्योंकि Xiao yan ने इतना स्ट्रॉन्ग पर्सन अभी के लिए अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा था। अब जैसे ही मीटिंग खत्म होती है तो जैनन एकेडमी के सारी डिफेंसेस को बढ़ा दिया जाता है और ये ऑर्डर जारी कर दिया जाता है कि ब्लैक कॉर्नर रीजन से अगर कोई भी पर्सन जैनन एकेडमी में एंटर होने की कोशिश करे तो उसे उसी वक्त मार दिया जाए। और वही ब्लैक कॉर्नर रीजन के बहुत सारे फैक्शन को पता चल गया था कि ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट अपनी रिट्रीट से बाहर आ चुका है और वो अभी के लिए जेनन एकेडमी से फाइट भी करने जा रहा है। और तो और अभी के लिए सभी के फैक्शन पीछे भी हट गए थे, क्योंकि उसे लग रहा था कि ये सारी फाइट बुद्धिस्ट बॉडी ट्रांसमिशन सलाइवा के लिए ही हो रहा है। और वो सभी बातें कर रहे थे कि जेनन एकेडमी का हेड मास्टर एक दो लेवल का एक्सपर्ट है और अभी के लिए डिमन फ्लेम वैली का ये जो ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट है जो कि कुत्तों की तरह जेनन एकेडमी पर अटैक करने की हिम्मत कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि जेनन एकेडमी का वो हेड मास्टर अभी के लिए जेनन एकेडमी में नहीं है और वैसे भी उसे बहुत ही ज्यादा साल हो चुका है, लेकिन वो अब तक जेनन एकेडमी वापस नहीं आया है। हो सकता है कि वो जेनन एकेडमी का हेड मास्टर मर चुका हो और अगर जैसा कि वो हेड मास्टर मर चुका हुआ तो अभी के लिए क्या जेनन एकेडमी इस ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट से मुकाबला कर भी पाएगा कि नहीं। लेकिन इधर Xiao yan को जेनन एकेडमी में घंटा भी फर्क नहीं था पड़ा कि वो ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट से दो या तीन दिनों के बाद फाइट करने वाले हैं, लेकिन वो अपने पैनकेक ग्रुप में जाकर सभी को पीस बनाना सिखाते हैं और वही Xiao yan को बहुत सारे स्टूडेंट चीफ गेस्ट बनाकर फाइट देखने के लिए बुलाता है। और Xiao yan को वहां पर उन्होंने जज की सीट दी हुई थी। Xiao yan को फैसला करना था कि कौन उस फाइट में हारा और कौन जीता। और अब इसके साथ ही बहुत सारे मैचेस Xiao yan के सामने होते हैं और Xiao yan वहां पर अनाउंस भी करते हैं कि उस मैच में कौन जीता। और अब एक फाइनल फाइट होती है जिसमें कि एक लड़का जीता था जिसको कि Xiao yan अभी के लिए उसके रिजल्ट को अनाउंस करने ही वाला था, लेकिन तब भी वहां पर बहुत ही ज्यादा पावरफुल ओरा अपेयर हो जाते हैं, जिन्हें देखकर Xiao yan के फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल चेंज हो गए थे। और Xiao yan डरते हुए कहते हैं कि वो फाइनली आ ही गए और इवन के वही लिटिल फेरी डायरेक्टर की फेस एक्सप्रेशन भी थोड़ी बहुत चेंज हो गए थे और वो भी कहती है कि लगता है कि अब वो लोग यहाँ पर पहुंच चुके हैं। जिसके साथ ही अब आसमान में से एक बहुत ही तेज आवाज आती है जहां से कोई कह रहा था कि जेनन एकेडमी के छोटे बच्चों तुम लोगों ने मुझे से एंसेस्टर को रिसीव करना भूल ही गए थे, क्या यही है जो तुम्हें जेनन एकेडमी के हेड मास्टर मैन टैन सिंह ने सिखाया है। अब इसके साथ ही Xiao yan ये बात को सुनकर आसमान की तरफ देखते हुए गुस्से में कहता है कि क्या वो लोग सच में यहाँ पर आ गए। और उसी बात को सुनकर फर्स्ट लेड सुकैन भी वहां पर रिपेयर हो जाते हैं और वो गुस्से में अपनी मुट्ठी को बीचते हुए कहते हैं कि ऑल ग्राउंड डीमन गोस्ट तुम यहाँ। और वही Xiao yan की नजर अपने सामने खड़े बीस लोगों पर पड़ती है, जिनमें से दो लोगों को बहुत ही गौर से देख रहे थे। एक था हैंड फैंग और दूसरा था ऑल ग्राउंड डीमन गोस्ट जिसकी बॉडी किसी स्कल की तरह सख्त थी और उसकी स्किन बहुत ही ज्यादा भरी थी जिसकी वजह से वो हड्डियों का ढांचा लग रहा था। और उस ऑल ग्राउंड डीमन गोस्ट की बाल या झाट भी कह सकते हो वो रेड कलर की थी, क्योंकि उसके सिर में उतने ही बाल था जितना कि नीचे झाट होते हैं। और वो अभी के लिए आधा टकला और आधा अपने सिर पर रेड कलर की झाट लेकर घूम रहा था। और फिर इधर Xiao yan all ground demon ghost को देखकर थोड़ा हैरान होकर कहता है कि लगता है कि ये वही रेड कलर के झाट वाला ऑल ग्राउंड डीमन गोस्ट है, जिससे कि फर्स्ट लेड सुकैन भी उस रेड कलर के झाट वाले से थोड़ा बहुत डर रहे थे। और फिर इसके साथ ही Xiao yan उस ऑल ग्राउंड डीमन गोस्ट से कहता है कि अबे वो रेड कलर की झाटू तुम्हें ही बोल रहा हूँ, इधर उधर क्या घूम रहे हो, ये वीडियो खत्म होने वाला है तो जाकर के तुम भी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो यहाँ तक देख ली तो वीडियो को भी लाइक कर देना। और तुम्हारे सिर पर जितने भी रेड कलर के झाट उगे हुए हैं उसको उखाड़ूंगा अगली वाली वीडियो में, तब तक तेल लगाकर रखना। और गाइस इस वीडियो की लेंथ को इतना छोटा करने के लिए सॉरी, क्योंकि गाइस अभी मेरा एग्जाम चल रहा है तो एग्जाम की टेंशन की वजह से मैं वीडियो ही रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रहा। और अब मेरा दो ही सब्जेक्ट का एग्जाम है जो कि अब दो दिन होने वाला है। और जैसे ही वो खत्म हो जाते हैं तो मैं लंबी लंबी वीडियो बनाकर अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगा। और आज के लिए इतना ही, मैं आप सभी से मिलता हूँ अगली वाली वीडियो में। तब तक के लिए मैं ड्रेस यू, खाओ पियो और मस्त रहो।